हेलो स्टुडेंट्स जैसे कि आप लोगों ध्यान है अपना ट्रिग्नोमेट्री टॉपिक चल रहा है और मैं कहा है काफी बिश्थ्रित और काफी कोश्चन लेके चल रहा हूं निये अगर बुक की एक्सरसाइज के साफ से चलें तो अब तक ट्रिग्नोमेट्री पूरी हो ज पर साइज जो गौवर्मेंट की जो बुक है अपनी चलती है उसके एकॉर्डिंग चल जाएंगे हाना कि बुक काई मैटरेल पड़ा रहा हूं पर मैं कोश्चन बुक से काफी जादा करा रहा हूं अपनी तरफ से अच्छा दूसरा जो बच्चे आज ही वीडियो पहली बा है लो फिर उपर आप को चैनल एक्लिक करने वाद रहा है अप प्लेश्ट वालेय उप्सिंपक टो क्लेक करेंगे तो क्लासवाइज वीडियो और जाएंगी उसमें मैं चीनी तो मायथ की फिजिक्स की इना फिजिक्स की जैसे विदों को अब लिए हैं मैं पने धी अबत वीडियो तो बहुत सारी है पर टिग्नोमेट्री की जो वीडियो है वहां से आप लोग स्टार्ट कर देना क्योंकि यह टॉपिक टिग्नोमेट्री चल रहा है ना उससे पहले मैं पढ़ा चुका हूं आपको छोटा मोटा कॉंपलेक्स नमबर है फैक्टरियल है किनिकुलिट यह कई सारी चीजें पढ़ा दी पर अब रेगुलर में टिग्नोमेट्री चल रही है तो आप लोग जो पहली वार वीडियो देख रहे हो वो इस वीडियो से पहले टिग्नोमेट्री की पहली वीडियो से देखना श्टार्ट करें ठीक है अच्छा कोई बग्चा लग रहा तो हमारा जो चल ला था सिस्टम साइन एक्स कोसेक्स टेन एक्स है ना इनके ग्राफ चल रहे थे तो बाई बराबर साइन एक्स का ग्राफ तो मैंने बता दिया आज मैं आप लोगों को बाई बराबर कोसेक्स का और टेन कोट इन पर चलेंगे तो अभी स्टार्ट मैं बरावर कोस X अच्छा कल की किलास में आप लोगों को बताया था कि ग्राफ खीचने के लिए X की वेलू रखनी पड़ती है उनके संगत बाई की वेलू आती है और इन X और बाई की वेलू से बिंदू बनते हैं ग्राफ पेपर पे जैसे मानलो ये ये X अच्छ और ये बाई अच्छ ग्राफ पेपर हो गया अब इस पर बिंदू बनेंगे ऐसे फिर इन बिंदू को क्या करना पड़ेगा मिलाना पड़ेगा और ऐसा मिलाने से क्या बन जाएगा ग्राफ ठीक है तो हम कोसेक्स का अगर आप खीचने वाले हैं तो कोसेक्स का अगर आप खीचने के लिए हमें X की बेलू रखनी पड़ेंगी तो कल की क्लास्वर में आप लोगों बताया था कि 45 डिगरी के अंतराल को लेते हुए आप X की बेलू रखिएगा जीरो ठीक है पेंटालीस डिगरी जिसको पाई वाई फोर भी बोलते हैं मैंने लेख दिया है या पाई वाई फोर ठीक है ऐसे ही 90 डिगरी इसको हम पाई वाई टू बोलते हैं पेंटालीस पेंटालीस के अंतराल पे तो 90 प्लस पेंटालीस कितना बटेगा 135 डिगरी ठीक 3 इंटू 45 तीन गुणा 45 है तो 3 इंटू 45 पाई वे फोर उससे अगला 45 और जोड़ते हैं तो 180 डिगरी जिसको पाई से डिनॉट या रिप्रेजेंट कर लेते हैं फिर 100 सी प्लस पेंटालीस दो सो पचीस डिगरी अच्छा दो सो पचीस डिगरी जो है यह जाएगा कितना यह 3 पाई वे फोर फोर पाई वे फोर इसको 5 पाई वे फोर मालो देखो यह तो जीरो गुणा पाइवेफोर है यह एक गुणा पाइवेफोर है यह दो गुणा पाइवेफोर है दो गुणा पाइवेफोर गल करो इतनी आएगा यह तीन गुणा पाइवेफोर है चार गुणा पाइवेफोर है पांच गुणा पाइवेफोर है छे गुणा आएगा दो सो पच्चीस और पेंटालीस दो सो सत्तर छे गुणा पाइवेफोर दो सो सत्तर और पेंटालीस तीन सो पाँच डिगरी यानि कि साथ पाइवेफोर है देखो जीरो पाइवेफोर एक पाइवेफोर दो पाइवेफोर तीन पाइवेफोर चार पाइवेफोर 305 में 45 और जोड़ दो 306 डिग्री यह तो रेडियन पद्धिती रहा करती है यह डिग्री वाली पद्धिती है इस ग्राफ के बाद मैं इसी चीज़ को पढ़ाऊंगा थोड़ा फिर बापस से यहीं आ जाएंगे किस चीज़ को पढ़ाऊंगा रेडियन पद्धिती और डिग्री पद्धिती को पर उससे पहले अपने च्छेव के च्छेव ग्राफ कीच लेते हैं साइन कोस्ट है इनके तो यह तो एक्स के मान रखे गए हैं अब इन जगहां पर बाई के मान आएंगे कैसा आएंगे देख यह एक्स का मान जीरो रखो यहां रख दिया कोस जीरो एक लिए बाई बरावर एक एक्स का मान पाई वैफ फूर रखा तो कोस पाई फूर कोस पैंतालीस एक वटे रूट दो मैं आपको कल बता चुका हूं एक वटे रूट दो लगबग पॉइंट साथ होता है अच्छा एक्स का मान नब्बे डिगरी रखो तो कोस नब्बे डिगरी जीरो लो बाई के मान जमाने लग रहा हूं मैं अब आजाओ एक सो पैंटीस डिगरी यहां तक कि हमें याद नहीं है हमें तो किवल नब्बे डिगरी तक ही याद होते हैं ठीक तो क्या करो एक्स रावर कितना 135 डिग्री निकालूं बाई बराबर कॉस 135 अच्छा कॉस 135 को लिखा जा सकता है 90 गुड़ा ठीक है एक प्लस के 45 डिग्री अब ये नियम रटे पड़े रहने चाहिए मैंने पहले बहुत सारे कोश्चन करा दिया आपको एक सम ये बिसम पे निर्वर करता है 90 के गुड़ाज पे बिसम है ना एक बिसम है तो कॉस क्या बन जाएगा साइन ये कौन जोंकी तो और कॉड़ेंट है दूसरा दूसरे कॉस रहता है माइनस का माइनस का साइन 45 मतलब माइनस का एक वटे रूट दो माइनस के एक वटे रूट दो अब आजा तुम पहला मान रख दिया दूसरा वाला इस वाले पर पहुंच गये हैं न 180 डिगरी पर तो बाई बराबर एक्स कितना रख रहे हैं पहले तो एक्स होता दूँ 180 डिगरी तो बाई बराबर कॉस 180 डिगरी तो कॉस 180 को लगा जा सकता है 90 गुणा 2 प्लस 0 डिगरी बैठेगा 90 गुणा 2 प्लस 0 डिगरी ठीक है? अच्छा 90 गुपना 2 प्लस 0 डिगरी है दो सम है के सम? सम सम है ना तो कोस तो कोस ही बना रहे गा 0 डिगरी जो की तो क्वाडिनट वैट रहा है दूसरा कोस माइनस का तो माइनस का कोस 0 डिगरी का मतलब है माइनस का एक तो अगर एक सोसी डिग्री रखा जाएगा ना कॉस में तो कॉस की वेलू बैट रही है माइनस एक लेख ठीक अब अगली वेलू तीसरी नम्मर की एक सरावर दो सो पचीस डिग्री पहे बाई बरावर कॉस और दो सो पचीस डिग्री बाई बरावर कॉस दो सो पचीस डिग्री को लिखा जा सकता है नब्बे गुड़ा कितना दो प्लस पैंत आलिस ये सब लिख रहा हो नहीं नब्बे गुड़ा दो प्लस पैंत आलिस सब की खूब सारी प्रेक्टिस कर रहे हुए तो नब्बे गुड़ा दो प्लस पैंत आलिस अच्छा दो समे के बे सम सम दो समे है बे सम सम है तो कौस तो रहेगा कोस ही और ये जो की तो कॉड़न देखो कौन सा है 90 गुड़ा दो प्लस पैंत आलिस है न जानें नजानें एक नब्बे दो नब्बे और प्लस पैंत आलिस हो रहे है थार्ड कउड़न ले दो बार नब्बे करो पहला खाना एक नब्बे होता है दूसरा खाना दूसरे नब्बे और प्लस हो रहे कुछ थार्ड क्वाडेंट में थार्ड क्वाडेंट में कोस कैसे रहता है माइनस का तो माइनस का एक वटे रूट दो चोथा एक्स बरावर ठीक है चौथा एक सब्रावर एक सब्रावर कितना दोशोब पचीश तक तो रख ज़्यामने दोसो शत्तर डिगरी तो बाई ब्रावर कॉस नभ्य गुणा तीन प्लस जीरो नभ्य गुणा तीन प्लस जीरो अब सुनो एन समय के बिसम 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 है तो कोस क्या बनेगा साइन और यह वाला जोंकी तो अब क्वाडरेंट कौन सा है क्वाडरेंट है देखो कौन सा क्वाडरेंट है तीसरा वाला है तीसरे हम कोस है माइनस का और माइनस साइन जीरो तो जीरो ही रहे भाई तो एक्स जब 270 है तो बाई की वैलू कितनी आ रही है जीरो ये नहीं रखा बाई कितनी वैठी थी जाने माइनस एक वटे रूट दो अब इसमाई जाओ 305 डिगरी पाँच वैलू एक्स रावर 305 डिगरी तो बाई बरावर कॉस 305 डिगरी कॉस 305 को क्या लखा जा सकता है पता है 90 गुणा 3 प्लस 45 ये मैं समझा नहीं रहा हूँ कि कैसे लिखते है 90 गुणा 3 बता रखा है कि 90 गुणा करते करते उसके पास पहुँचते है तो 90 गुणा 3 प्लस 45 डिगरी हुआ है तो है इन्समे के बे स्मब मुश्म जब प्र ईभिसमें तो कोष्ट की बंजेगा सॉइन यह जों कितों हुआ वैट वैट और फोर्त देख लोग बनीगें। तीन बार तो नबै पूरु करो और प्लस 45 हो रहे तेहो 1,90, 2,90, 3,90 प्लस हो रहे तो और आगी बढ़ो फूर्थ कार्डिन्ट है फूर्थ में सायन सरी कॉस जिसकी बेलो नकालते है उसका देखते है फूर्थ में कॉस रहता है प्लस का तो प्लस का एक वटे रूट दो प्लस का एक बटे रूट दो एक बटे रूट दो अब आजाओ 360 डिगरी पे एक्स बरावर 360 डिगरी तो बाई बरावर कोस 360 डिगरी कोस ये 90 गुणा 4 प्लस 0 बन रहा है 360 डिगरी जो है न वो 90 गुणा 4 प्लस 0 90 गुणा 4 4 सम है के बे सम सम है न तो कोस तो बना रहेगा कोस ही ये जो की तो कौड इंडर प्लस कितना है एक एक लो भाई ये साज़ी बर्दी में इमानों से इन एक्स के मानों को अगर कोस में रखा जाए तो कोस के ये वाले मान आते है हम मैं इसे मिटा के गराप की चूँगा क्योंको जग्या तो इतनी है न मिटाओं ये सारी चीज़े रख रहा हूं मैं न एक्स जीरो डिग्री यहां होता है फिर पेंटालीस डिग्री नब्भे डिग्री ठीक एक सो पेंटीस डिग्री नीचे लिख देता हूं फिर एक सो असी डिग्री दो सो पचीश डिग्री दो सो सत्तर डिग्री तीन सो तीन सो पंद्र होगा साथ भाई है गड़वड हो गई है तीन सो पांच ना होगे कितना बैठेगा तीन सो पंद्र है पेंटालीस पेंटालीस जोड रहे हैं न तो तीन सो पंद्र है डिग्री बैठेगा तूटेगा वह ऐसे ही 90 गणा 3 प्लस 45 बेलू तो सही है तीन सो पंद्र है और 45 जोड़े तो तीन सो साथ डिग्री अच्छा हमें बाई बराबर कोस एक से तो cos की value तो माइनस x और 1 तक होती है कल की वीडियो में मैंने summary में बताई थी फिर भी बैसे ही 1 चलो 2 तक लिख लो माइनस 1 माइनस 2 अब बिंदू लगाना start करता हूँ x कमान 0 और by कमान 1 बिंदू हुआ 0 एक x 0 और by 1 यही बिंदू है x तो 0 हर जगे होता है सुनों जिनको नहीं पता होता है y x पर हर जगे x 0 हो रहता है यहां भी x कमान 0 है कैसा मादू के इस बड़े एकना है अरे x दिसामें अगर 성 चल रहे हो तो x बढ़ता जाएगा अब यह चल रहे हो ना तो by पर तो चल रहो x दिसामें पर बाई बरावर एक इसी जगेंपर यह बिंदो ऋगया है कि एक्स 45 डिग्री पर पॉंट साथ प्ॉंट साथ पॉंट पॉंट पॉंच पॉंच बीच में थो पॉंट साथ यहां कहीं लो दोनों मिला दिये भाई Lob का और एक्स का 45 दोनों मिला दिये यह आ गया एक्स रावर 90 पर बाई की वेलू जीरो है एक्स तो यहां 90 और बाई जीरो है बाई जीरो मतलब बाई दिसा में नहीं चलना उपर नीचे नहीं चलना तो ही रहो अब आ जाओ 135 डिग्री पर 135 डिग्री पर माइनस का एक वटर रूट दो नीचे हैं माइनस का पॉइंट साथ अंदाए से यह लगा दिया मैंने 180 डिग्री पर है माइनस एक लगा दिया 225 डिग्री पर माइनस का पॉइंट साथ यह तो 225 की सीट है और यह माइनस के पॉइंट साथ की सीट है दे फेरी यह बिन्दू कर देता हूं जहां सीट दोनों मिल जाएं फिर 270 पर जीरो है एक्स जब 270 है तो वाई जीरो है फिर 350 पर पॉइंट साथ 350 एक सीट यह रही और प्लस का पॉइंट साथ है मतलब यहां है पॉइंट साथ यहां तो एक है न तो इसके नीचे होगा पॉइंट साथ इसकी सीट मिला हो लो मिला दी 350 पर एक ग्राफ वो देखो मिला रहा हूं जो जो बिनदू थे उनको ऐसे हलाकि एक्स के और माण लिये जाये ना तो यह बढ़ता बढ़ता है यह यह चलता है अगर मैनस के लेते है ना तो यह आता ही है ऐसा होता है कोस का इस चगरता है sign का graph यहां से गुजरा था यह चला था यह ऐसे cos का उपर से गुजरता है by बरावर एक से और जब कि sign का by बरावर जीरो से गुजरता है ठीक है यह तुम्हारा by बरावर cos x का graph है मैंने आगे बैसे बढ़ा दिया है बता दिया है अगर x के और मान रखे जाएं तो यह इस प्रकार आएगा यह यह लहरा खाता है तो sign और cos का graph मैंने आपको बता दिया है अब मैं आपको 10 का graph बता रहा हूँ sign का कल बता था ना और cos का आज बता दिया y बरावर 10 x system बोई है x के और y के x के मान रखने है उसके संगत y के मान x के मान और उसके संगत y के मान x के मान कहां से 0 degree, 45 degree, 60 degree 0 degree, 45 degree, 60 degree और आज साथ नहीं लेना 45, 45 कंत्राल पर ले रहा हूँ तो 90 degree लूँगा और 45 अब तो याद हो गेंगा तुम्हे 135 फिर कितनों ध्याने 180 फिर कितना था 225 फिर कितना था 270 फिर कितना था 350 फिर कितना था 360 इनके संगत y की value रखो यहां तक की बेलतों में बैसे ही पता रहती है दसमी पढ़के आए ना इसलिए X 0 रखोगे तो 10 0 0 रह भे तो बाई 0 X 45 degree रखोगे तो 10 45 degree एक रह भे X 90 रखोगे तो 10 90 अनंत रह भे अब यहां से स्टार्ट कर देते हैं मान रखना 135 से आगे आगे X बरावर 135 degree तो Y बरावर 10 135 degree कितनी वार करते रहेंगे कि 90 गुणा 1 प्लस 45 degree है यह 135 है ना अच्छा 90 गुणा 2 माइनस 45 भी लिखा जा सकता है और 90 गुणा 1 प्लस 35 45 एक समय के बिसम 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 होना है तो 10 क्या बन जाता है कौट और यह जोंकीतों आगे कुण सा चिन है यहां कुण सा चिन है कौडरेंट के साब से 135 यह 90 गुणा 1 प्लस 45 है ना सेकंड कौडरेंट बेटता है और सेकंड में 10 कैसे रहता लाला माइनस का कौट 45 और माइनस का एक हो जाएगा फिर कौट 45 डिगरी एक होता है ना माइनस पहले से चल रहे है पहली बेल्यू दूसरी एकस बरावर 180 डिगरी पा जाओ तो बाई बरावर कौस 180 डिगरी बाई बरावर कौस 160 डिगरी कौस 90 गुणा दो प्लस जीरो कौस तो कौस 90 गुणा दो प्लस जीरो ठीक है एनस सम है इसलिए कौस तो रहेगा कौस और जीरो डिगरी जोंकी तो हूँ कौस तो रहेगा कौस 0 डिगरी जोंकी तो हूँ अब क्वार्डिंट पाजाओ कौन सा क्वार्डिंट है सेकंड है भाई सेकंड में यह कौस कहां से लग गया टेन है टेन बच्च और कन्पूर जाते है टेन टेन रहता है सेकंड में माइनस का तो आया जीरो एक सो असी डिग्री पे बाई की वैलू जीरो एक सो पेंतीस पे माइनस एक आई है अच्छा तीसरी वैलू एक्स ब्राबर दो सो पच्चीस डिग्री तो बाई ब्राबर टेन दो सो पच्चीस डिग्री तैन अच्छा दो सो पच्चीस डिग्री जो है नब्बे गुणा दो प्लस पेंतालिस डिग्री तैन तो जोंकितों दो सो पच्चीस नब्बे गुणा दो प्लस पेंतालिस अब देखो एन देखना होता है न में एन एन यहाँ दो है सम है के बे सम अगर यह सम है तो टैन तो क्या रहेगा टैन और पेंतालिस डिग्री जोंकितों कौड्रेंट नब्बे गुणा दो प्लस पेंतालिस करते हैं तो तीसरे कौड्रेंट है तीसरे हम टैन कैसे रहता है पॉजिटिव तो एक आया एक आया दोसुपच्चिस डिग्री का मान 10 270 को 90 गुणा 3 प्लस 0 10 270 को 90 गुणा 3 प्लस 0 Sum है बिसम बिसम है न तो 10 क्या बन जाएगा caught और यह 0 जोंकितों चतुर तांस तीसरा ही बन रहा है तीसरे में 10 प्लस caught 0 देखियू caught 0 गोटे sin 0 नीचे 0 आएगा तो अनन्त बनेगा अनन्त तो अनन्त अब 5 भी वेलिव X वराबार 315 रहे डेगरी Y बराबर 10 315 रहे डेगरी 10 इस 315 रहे डेगरी को लिखा जा सकता है 90 गुणा 3 और प्लस 45 90 गुणा 3 प्लस 45 तो एन समय है बिसम बिसम है ना अगर बिसम होता है ना तो 10 किसम बदलता है caught में तो 10 की जगे तो caught ये जोंकितों ये जोंकितों अब quadrant देखो ठीक है कौन सा quadrant है 90 गुणा 3 प्लस करते हैं तो पहला quadrant है सौरी चोथा और चोथे में 10 कैसे रहता है भाई माइनस का तो माइनस का एक आया अब बचा 360 डिगरी और बचा चट भी वेलू X बरावर 360 डिगरी ठीक है अच्छा X बरावर जब 360 डिगरी Y बरावर 10 360 डिगरी Y बरावर 10 360 डिगरी 10 इस 360 डिगरी को 90 गुणा 4 प्लस 0 90 गुणा 4 और प्लस 0 तो अब बाई बरावर N सम है के बिसम सम सम है ना तो 10 तो रहेगा 10 ही और 0 अब उने को तो माइनस है पर माइनस 10 0 0 ही तो रहेगा 360 डिगरी पर कितनी बेलो आगई 0 कुलमला के X के इन मानों के संगत बाई के मान नकालो 10 के हिसाफ से 10 ठीटा के हिसाफ से बढ़ दिए अब इनका ग्राप कीचा जाएगा देखो देखिए ये तो अपना X सक्षोगा और ये बाई X सक्षोगा X के जो बेलो है इनको X सक्ष पर डेनॉट कर रहा हूँ 0 45 डिगरी 90 डिगरी ठीक है 135 डिगरी 90 प्लस 45 किया तो 180 डिगरी और 225 डिगरी 270 डिगरी और कितना 315 डिगरी और 360 डिगरी ये तो X की वेलू रख दी मैंने अब देखो X जीरो पर कितना है जीरो ये विंदू आगया जीरो जीरो तो X 45 पर 1 अन्दा जीरो जीरो ये एक है ये दो है यूँ है माइनस एक माइनस दो माइनस तीन तब 45 डिगरी पर बता हूँ कितनी वेल हूँ है एक लो और 90 डिगरी पर कितनी है नंत 90 डिगरी पर अनंत भी ये उपर है मतलब यह गराब जाएगा अगला बिंदू यहां से पता कितना है बाई कमान अनंत बाई मतलब उचाई यहां से अगला बिंदू कहा है पता हूँ अनंत उचाईप है यह उपर 90 के सामने और अनंत उचाईप है यह ले जाओ यह ले जाओ एक दम गुमावाना चाहिए हूं ठीक है यहां से यहां तक तो थोड़ा सा है पर 45 के तुरंत वाद कितना है अनन्त कोने अनन्त बाई और बाई मतलब उंचाई उंचाई कैसी है अनन्त ग्राप की अनन्त उंचाई उपर जा रहा है एच छोड़ दें अचाई यहां ले जाएंगे तो गलत हो जाएगो नबे सागे नहीं नबे पर हैनन्त तो नबे सागे मतलब जाओ नबे की सीत तक ले जानो है यहां एक दम उपर ठीक है अब आते हैं अपन 135 डिगरी पर माइनस एक है 135 डिगरी की सीत में ला रहा हूँ है माइनस एक यह रहा एक बंदू है ना गौर करना पड़ेगा थोड़ी से बातों पर 180 डिगरी पर 0 है 180 डिगरी बाई 0 है बाई 0 मतलब उचाई 0 उचाई 0 मतलब यहीं रहो यहो मत जाओ यहो 225 पर एक 225 पर एक बरावर हूँ चाईए और 270 पर अनन्थ उपर देखो यहों यहों 270 पर कितना अनन्थ अनन्थ उपर तरफ एक दम उचाई एक दम अब यहां से नीचे एक तरफ दे जा रहा है देखो 90 डिगरी पर कितना है अनन्थ है पर 90 से तनिक सा भी उपर हुआ ना तो 2nd को आजन्थ इस्टार्ट हो जाता है और 2nd में 10 रहे माइनस को तो माइनस अनन्थ की तरफ चला ज़या है का कह देए मिने 90 की बगल वाली विलू है न 21 डिगरी 21 डिगरी पर 10 की वेलू रहेगी माइनस की पर अनन्थ साइड मैं यह की दिया मैं देख यहां ऐसे आते जाए जाएंगा मैं पता मैं बता हूं जैसे देखो ए योँ ए योँ अगर माइनस के माद हो रख देते एक और लेने देखियो तुम 315 डिगरी पर माइनस एक है 360 डिगरी पर माइनस एक 360 पर जीरो योई जाओ योई ऐसे ये तो मैंने बैसी बना दिये पूरी तरय से तो ये बना है एक यहीं तक बन पाया था आगे गसा मेंने वैसे खिछ दिया यह यहीं तक बन पाया आगे गसा मेह बैसे खिछ दिया यह पूरा आ गया था थैसा benता है 10 का reflecting होती है ठीक है डंग से देख लो और बापा से उन मानों को समझ लेना इसमें समझने का प्रयास करो एक दम उपर क्यों कर देता हूँ है क्यों 90 ड् detox क्या है अनंत है कोन है अनंत भाई मतला उचाही éँ अनंत है ऐगर आपकी तो अनंत के तरफ छोड़े अनंत तो जाने कहा है बोड़ता है उपर जाना उपर है ना बादल में तो यही छोड़े लुदे तो आपको कौन सा गराब देखना है पर कल कोट एक्स का आप करके देखेगा ठीक है